अभी तक हमने इस चैप्टर में क्या सिखाएगी 7.1 एक्सरसाइज और उस एक्सरसाइज के बेस्ट कुछ एक्जामपल्स तो वहाँ पर क्या हो रहा था कि हमने जो भी क्वेस्टन सॉल किये थे वह हमने सॉल किये थे बाई यूजिंग फंडामेंटल कॉंसेप्ट और अब हमको 7.2 के बाद जो भी क्वेस्टन सॉल करने हैं उन में से थोड़े बहुत सवाल ऐसे हैं कि आपको उनको सॉल करना है बाई यूजिंग फॉर्मुला तो आप अगर फॉर्मुले का यूज करते ह यूज करके आपने क्यों कैसे सॉतरा है अगर आपको वह सीखना है और तो पहले आपको वह मतलब क्या हो गया फिर थोड़े बहुत अबजेक्ट सेंकि कि जो उसमें same हो मतलब जो ऐसावाला case है वह आलिगा हमारा second topic में और जो first topic है first topic में यह बोला गया है कि जो भी word आपके पास होगा या पिर जो भी कुछ होगा उसमें सभी object क्या होने डिफेर्ट होने से है तो जब ऐसा case है तो हम महाँ पर यह formula का कर सकते हैं npr so what is npr npr is equal to n factorial upon n minus r factorial where n is what n is the total number of object and what is r r is the number of object which are going to be used so guys अब यहां पे हो क्या रहा है कि आप अगर दिखो तो जो formula है वो formula में आपको एक और sign दिख रहा है वो क्या है factorial का तो मतलब अगर हमें यह formula सीखना है तो यह formula को सीखने के लिए आपको सबसे पहले का सीखना पड़ेगा factorial notation तो हम सबसे पहले का सीखेंगे आज factorial notation और उस factorial notation को सीखने के बाद हम यह formula को आसानी से समझ सकते हैं और उसके बाद हम स्टार्ट कर देंगे सब्सक्राइब और उसके पहले के जो भी एक्जामपल्स है वह तो ठीक है तो अगर मैं देखता हूं जो तरहाँ वही डम है उसके बाद भी मैंश करनाे कि मान तक माईनश करना है जब तक वह नंबर जीरो निया क की जो यह आपके पास रृटेयल संत है यह खाली बजीटिव इंक तक के यह जो बताया वार्टेंन मतलब कि पास ही limited है मतलब 0 के बाद आप जाते हो तो क्या जाएगा कि नेगेटिव इंटीजर मतलब आपको नेगेटिव इंटीजर अगर आ रहा है तो वहां आपको फैक्टोरियल का यूज नहीं करना है यह फैक्टोरियल जो बनाया गया है वह खाली पॉजिटिव इंटीजर के लिए बनाया है तो इसलिए आपको यह पॉजिटिव इंटीजर के लिए फॉलो करना है तो आप अगर देखो तो मैंने यहां पे क्या लिखा कि वन फैक्टोरियल इस एक लिए फॉल्मॉला एप्लाइ करता हूं तो मैं इसे क्या लिखा पहले बन फिर बन में से वन माइनस तो क्या होगा जीरो मतलब की वन इंटीजरो फैक्टोरियल तो आंसर के आने वाला है वन तो इसी तरह से अगर और भी कुछ क्या लिखांपल है सबब्सक्राइश किरों सब्सक्राइब घ्रियों पर लिक्टोरम सिब्सक्राइब coils हो क्या чуть-star मतलब मेरा फाइनल आंसर के आएगा है यहां पर 24 जब भी आपको फैक्टोरियल दिया हो तो आपको उसे इस तरह से स्वाल करना है और वो खाली पॉजिटिव इंटीजर वैल्यू के लिए ही एप्लिकेबल होगा तो अब अगर आपको फैक्टोरियल आ चुका है तो आपको इस फॉर्मुला भी समझ में आ चुका होगा तो अब इस फॉर्मुले में एक और चीज़िआ जो की ध्यार देन लागा अब अगर इस एंड की वैल्यू से ज्टा की से क्या हो जाए कम अगर ने यहां पर जेलीमे मतलब धी एल्युजिव नियीव claro होता ही नहीं है मतलब क्या हो गया कि जो value of n मतलब जो value of n है वो कभी भी r की value से less नहीं हो सकती तो इस बात का आपको ध्यान रखना है ठीक है तो इसके बाद हम स्टार्ट करते हैं इसके based कुछ example और उसके बाद फिर 7.2 exercise तो जैसे हमने भी सौल किया था 4 टूर तो इसे बैसी तो कर रहा है बतलब फिर उसके बात 4 फिर 3 फिट टू इंटू 1 फिर 0 destral ''- Фactorial'' तो आप अगर चाहोँ तो इस 0 कि बिखो चाहे न लिखो क्योंकि इसके वालु is नहीं पड़ेगा ठीक है तो इसके बास तो मैं चाहे जब भी लिखोंगाAST, तो तो। मैं वहां यह नहीं लिखोंगा क्योंकि कोई मतलब नहीं हÈ सब्सक्राइब करने के पाद कि 5 इंटु 4 हो गया 20 इंटु 3 इंटु 2 मतलब क्या आगया 120 फिर उसके पाद हमें फाइंड आउट करना है मतलब आप अगर देखे तो इसका आंसर क्या आ सकता है फिर अभी हमारा इसका पाइनल आइसर फिर उसके बाद देखते हैं तो जो 3 दिया है थर्ड में आपको क्या बता लाइ द्याल थो आप इसका आणसर निकाल लो फिर जो भी आएगा आप उन्हें माइनस कर देदा तो आप यसे भी कर सकती हो और एट्रीक है तो वो ट्रिक है आम देखते हैं तो 7 फेक्टोरियल है तो मैंने इससे क्या लिखा पह तो तो पहली बात तो यह कि मैं 5 पे stop क्यूंब क्यों अपया है तो इसलिए मैं 5 पे stop हो गया फिर उसके पास यहां पे यहां पर क्या किया कि 5 फैक्टोरियल कॉम लिया यहां पर क्या जाएगा इसका फाइनल आंसर ठीक है इसका बाद देखते हैं इसका इसका बाद देखते हैं इसका बाद एक्सराइज तो आप अगर यहां देखें तो क्या दिया कि 7 अपॉन 5 फैक्टोरियल तो अगर मैं ध्यान दूं तो सेवन फैक्टोरियल के अंदर 5 फैक्टोरियल आ सकता है और अगर ऐसा केस हो तो क्या करना है कि पहले सेवन फैक्टोरियल के लिए आप एप्लाइ कर दो फैक्टोरियल का फॉर्मुला तो आप क्या नहीं सकते हो कि 7 इंटू 6 इंटू 5 फैक्टोरियल पे आप जाके स्टॉ हो जाओ क्योंकि आपके पास यहां five factorial है तो अगर यहां five factorial है यह इससे क्या हो जाएगा cancel तो हमारे पास क्या बचला है फिर seven into six और उसके बाद फिर six example का second question तो अगर मैं इस second question में देखूं सो मेरे पास यहां पर क्या है 12 factorial upon 10 factorial into 2 factorial तो अगर मैं ध्यान दू तो इस वाले factorial में मेरे पास क्या सकता है है 10 factorial अगर मैं इसमें दो step आगे जाऊं तो मतलब मैं ने क्या किया इससे मैं लिखा है की 12 into 11 into 10 factorial सभाई का होगया की मेरे पास आगा है 10 factorial अब अगर क्या आख़े क्या है 10 factorial तो में इससे इससे क्या करद मा कैंसल तो अब हमारे पास क्या बच रहा है कि 12 इंटू 11 और यह 2 फेक्टोरियल का मतलब क्या कि 2 इंटू 1 अब यह इससे कैंसल हो गया है तो हमारा फाइनल आंसर क्या रहा है इसका 66 ठीक है फिर उसके बाद देखते हैं एक्जामपल नमबर 7 तो इक्जामपल नमबर 7 में है Čके इसकी आपको धुर कर्मी है तो फिर मतलब इसकी डीया तो उसकी क्या मीन चाहिए इसकी क्या नपर यह रहा है कि 5 एक्टोरियल अपन्टू पेक्टोरियल इंटू 3 अप्लाइ witnessed निया कि नब करूंगा की मैंने एपलाई किया 3Factorial तक क्योंकि मेरे पास अगर क्या 3Factorial तो वह वहाँ से आके क्या हो जाएगा cancel हो जाएगा इसलिए मैंने इसे का लिखा 5 x 4 x 3Factorial और इसको मैंने चेंज कर दिया 2 x 1 बे और यह ओ गया 3 Factorial यह इससे क्या हो गया तो अब जो फॉर्म दिया वह थोड़ा साल लगे और अगर यहां पर जो भी टर्म से वह कहां दिया है अब आपको अगर यहां पर लेना आसकते हैं तो पहले क्या करना है आपको इसमें और इसमें आपको फार्मला अप्लाय करना और आप कहां तर्य अप्लाय करोगे एट फैक्टोर्यल तक विकोज एट वैक्टोर्यल यह बहुत ही हो जाएगा तो हम देखतें हैं कि यहां पर भी आ गए यहां भी है और यहां भी है तो मैंने क्या कि इन दोनों में से पहले एट फैक्टोरियल को मैंने कॉवन ले लिया तो अगर मैं यहां से इसके पास क्या बच सब्सक्राइब इसके सब्सक्राइब डीक हो विर सब्सक्राइब कर दो ऊंसें रहा है हमारे पास यहां पे आ रहा है 10 is equal to x by 10 so x value क्या आ गई हमारे पास 100 ठीक है तो यह हो गया हमारा फिर example number 8 so guys please pause the video to note it down और इसके बाद हम देखते हैं फिर exercise number 7.2 अब हम देखते हैं 7.2 exercise 7.2 exercise मुझे फर्स्ट क्वेस्टन है उस फर्स्ट क्वेस्टन में दिया है दो क्वेस्टन तो उसमें जो फर्स्ट क्वेस्टन क्या दिया है कि 8 factorial के में value find out करनी है so guys what we can write it as 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 मतलब आप जब इनका कर लोगे multiply तो multiply करने के बाद जो भी answer आएगा वह जाएगा हमारा इस question का final answer ठीक है तो यह हो गया हमारा first question फिर बात करते हैं हमारे second question की है 4 into 3 factorial क्योंकि यहां पर क्या दिया है 3 factorial तो मैं इसलिए वहां पो जाके stop हो गया उसके बाद और into 2 मतलब answer क्या आपारा 18 ठीक है फिर माते हमारे second question तो second question में आपको कुछ पूछा है कि is is three factorial plus four factorial is equal to seven factorial आपको ऐसा पूछा है कि जो इसकी value आ रही है क्या हो इसके equal है सो मैंने क्या निकाला है पहले LHS तो अब LHS की value क्या है कि three factorial plus four factorial तो सबसे पहले मैंने क्या कि इससे क्या लिखा four into three factorial फिर यहां से मैंने common ले दिया है three factorial तो क्या आएगा कि one plus four मतलब three factorial into five अब यह three factorial की value क्या होती है कि three into two into one into five भी है तो अब इसका मेरा five answer क्या आने वाला है कि three into two is equal to six into five मतलब क्या आगया थर्टी अब अगर अगर वापस multiply करते हो तो कोई इसा चांस नहीं है कि इसका answer क्या आजाएगा निकालता हूं निकालता हूं थर्टी आ जाए तो इसलिए लहें जो है वो आरेचेस के इकवल नहीं है मतलब क्या हो गया कि जो इसका answer है वो इसके equal नहीं आ सकता मतलब आप क्या लिखोगे तो थर्ड कोईस्टन तो थर्ड कोईस्टन में आपको find out करना कआए कि 8,6 इंतु 2 फैक्टोरियल तो आप अगर देखें सो व ह्नादक क्या सकता है तो मैं उसके प्रक्तोरियल में जागे इसकू से प्रक्तृरियल अपन 6 आप इस्टे से लिग दिया कि मैंने पर 2 बन आभी इससे क्या हो गया तो आप उस एक्जांपल को देखके भी सॉल कर सकते हो ठीक है हम फिर भी देख लेते हैं है मैं इसको जाओ अगर मैं ध्याद दू तो इन तीनों सकता है और इसमें भी आ सकता है तो मैं पहले क्या करूँगा कि इन दोनों को इसके बाद वहां से फिर शेक्ष फैक्टरियल कॉम लेकर जैसे रहंने वह एक्जांपल सब्सक्राइब कर दें ठीक है एंटो इसे बढ़ पिर एंटो इन्टु सेवन इंटो इन्टु सेटोरियल अब उसके बाद मैंने यहां से कॉमल ले लिए और कॉमल लेने के बाद या गया बचा वन उपन यहां पर यहां पर यहां पर किस्ट मैं यहां पर कि इस ब्लस नुच्ट चस्ट की दो सब्सक्राइब सब्सक्राइब करने है और आपको क्या बोलाए कि जब अब इसमें दिये दो पहला उसमें यह दोनों की वैलू दिये यहाँ पर रखके इसका निकालना है तो मैं एक सॉल्ल करता हूँ जो पॉर्स्ट कुरिश्ट है और रक्ते हैं अनु नहीं इसकी वैलू तो आंसर के आएगा शिक्स बतलब भाई क्या वराए कि शिक्स फ्रक्टोरियल अब इसे क्या लिखा आपने शिक्स इंटू फाइटू फोर पे जाके इस टॉप हो जाओ ना विकॉस यह इससे क्या हो जाएगा चैंसल और अगर यह से वैलिव फिल क्या दिए कि नाइन फैक्तोरियल और गाइन फैक्तोरियल अपन क्या हो गया फोर फैक्तोरियल पिर आप जब इनका लोगे जो भी ऑंसर आएगा वह जाएगा वारा इसका फारिल आंसर तो तो गाइस यह था हमारा 7.2 एकसराइज और उसके बेस्ट कुछ एक्जामपल्स प्लीज अगर यह आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को आप लाइक करना और अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस प्लीज सब्स प्रफब नहीं सब्सक्राइब नहीं सब्सक्राइब करतेज प्लीज अगर चैनल